नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बात करेंगे कल के मार्केट के बारे में, कल मार्केट कहां पे ओपन हो सकता है, कौन से लेवल पे आपको फोकस करना है, सब कुछ यहां पे डिसाइड करेंगे। अगर आप चाहते हैं अच्छे और बेहतर फ्यूचर एंड ऑप्शन के स्टॉक्स देखिएगा जो प्राइस एक्शन में प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखिएगा दोस्तों, आपको बताया गया था कि प्राइस एक्शन स्टॉक जो हम लोग प्रोवाइड करेंगे वो चार्ट वाइज प्रोवाइड करेंगे वॉल्यूम के ब्रेकआउट के साथ। तो देखिएगा बढ़िया वॉल्यूम आया था, ब्रेकआउट देखने को मिला था और ये देखिए आपको पोस्ट भी किया गया था, लाइक चेक कर सकते हैं आप, अच्छे वॉल्यूम के साथ देखिएगा आठ बज के चालीस मिनट पे पोस्ट किया गया था और आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना बढ़िया चार परसेंट का मोमेंटम देखने को मिला। तो लर्निंग एंड अर्निंग के कॉन्सेप्ट पे आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज मार्केट में देखिएगा जो हम लोगों ने एक्सपेक्टेशन की थी, लाइक रेंज बाउंड मूड और माहौल देखने को मिलेगा, तो पूरे दिन मार्केट में देखिएगा रेंज बाउंड मूड और माहौल देखने को मिल रहा है। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लाइक, uh, इस समय केवल इंडेक्स पे फोकस ना करें, पीछे के कंटेंट पे फोकस करें। क्योंकि इंडेक्स पे देखिएगा मैंने आपको बताया था कि H D F C bank, मैंने आपको कल बताया था H D F C bank जो मैक्सिमम देखिएगा यूट्यूबर्स या फिर आपके इन्फ्लुएंसर जो भी हैं उन्होंने आपको अच्छे रिजल्ट बताए थे, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था कि मार्केट रिजल्ट को कैसा लेता है ये इंपॉर्टेंट है, और मार्केट ने कैसा लगी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो अब H D F C bank के रिजल्ट के बाद अगर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है तो आने वाले बैंकों पर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस फोकस रखिएगा, क्योंकि जरा सा भी अगर एक्सपेक्टेशन से कम रिजल्ट आए तो जो अच्छे टॉप फंडामेंटल स्टॉक हैं उनमें भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। तो इसलिए थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। साथ ही साथ ये जो इंडेक्स अपने आप को देखिएगा धीरे धीरे कंटिन्यू रेस करने की कोशिश कर रहा है, उसमें स्टॉक्स में कोई बेनिफिट नहीं हो रहा है। अगर आप चेकआउट करेंगे, आप निफ्टी फिफ्टी के वन वीक का एनालिसिस करिए तो आप देख लीजिए कितना रिटर्न इंडेक्स ने बना के दिया और कितना स्टॉक्स ने बना के दिया है। सीधा सीधा रिजल्ट पे फोकस करिए, बजट तक किए देखिएगा मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद बहुत सारे सेंटिमेंट हैं जो इंडिकेट कर रहे हैं कि प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अब वो इंडिकेशन कैसा है पहले आप देख लीजिए कि कंटिन्यू देखिए FII सेलिंग कर रहे हैं। आज भी देखिए बहुत बड़ी सेलिंग है माइनस एट फाइव फाइव की। मैं बड़ी क्यों कह रहा हूं, क्योंकि DII ने भी आज यहां पे सेलिंग कर दी है। आप चेकआउट कर सकते हैं। इन लेवल्स पे केवल होल्ड करें हैं ट्रेडर्स मार्केट को, ऑपरेटर्स और रिटेल इन्वेस्टर्स। तो आपको पता है कि अगर इन लेवल पे इन्वेस्टमेंट होता है तो रेट हाइक FOMC की पहली मीटिंग में बताया जाएगा। जब रेट हाइक बताया जाएगा वहां पे आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी इन्वेस्टमेंट करने की। तो वेट अब तक देखिएगा सोलह तीन सौ पे हमने आपको बताया था, जब मार्केट सोलह तीन सौ पे गया था आपको गाइड किया गया था कि लाइक यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ से ज़्यादा डिप बचा नहीं है, वहां से आपको ये मोमेंटम देखने को मिला है। अब अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बहुत शॉर्ट टर्म का व्यू रखिएगा, बजट तक का। कल मैंने देखिएगा स्टॉक आपको बताया, मैंने T F C I limited बताया, मुझे अंडर वैल्यूड देखने को मिल रहा था, मैंने आपको बताया आज सोलह परसेंट का मूवमेंट है, जाके चेकआउट करिए, सोलह परसेंट का बढ़िया मोमेंटम देखने को मिला। ऐसे ही देखिएगा मैंने बताया था अट्ठारह सौ के भाव पर आपको लर्सन एंड टूब्रो, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे बाईस सौ का रेट आएगा बजट तक, इक्कीस सौ का भाव आ चुका है। तो ये चीज़ क्या है, बजट ओरिएंटेड है, क्योंकि आपको पता है बजट पे ये स्टॉक मोमेंटम देंगे चूंकि अनाउंसमेंट होगा। लेकिन इसके अलावा आप कह रहे हो किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर देंगे इस पर्टिकुलर लेवल पे, ये सही नहीं है। ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ मार्केट हमेशा कैसे चलता है, ऐसे चलता है। At the end of the day याद रखिएगा, यहाँ पे इंडेक्स में अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो नथिंग टू वरी, लेकिन आप कह दो कि नहीं अभी मैं सारे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने लगूंगा उन्नीस हज़ार बीस हज़ार मार्केट के लिए, ये सही नहीं है, क्योंकि आपको एक डिप तो देखने को मिलेगा, वो एफ ओ एम सी की मीटिंग के बाद देखने को मिले, बजट के बाद देखने को मिले, लेट्स सी वहां पे चेकआउट करेंगे, लेकिन मार्केट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने देख लिया। सेकंड चीज हम लोगों ने रेंज बाउंड देखिएगा एक प्रिपेयर किया था व्यू, तो वहां पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिला रेंज बाउंड ही मार्केट देखने को मिला। तीन से चार परसेंट का जब मोमेंटम हो निफ्टी विक्स में, तो जो भी ट्रेंड चल रहा हो वहीं पे फोकस करें, वो ट्रेंड फॉलो होगा, छोटा सा स्टॉप लॉस लेंगे आपको अच्छा बेनिफिट होगा। तो निफ्टी विक्स को कभी भी नजरअंदाज आपको नहीं करना है। आगे अगर आप देखेंगे तो अगला खतरा क्या है, अगला देखिएगा सबसे बड़ी बात है कि आपका ये जो जितने भी अगर आप देखिएगा कनाडा का देखिएगा टेन ईयर बॉन्ड यील्ड देख लीजिए, या फिर ब्राजील का देख लीजिए, किसी का भी देख लीजिए, आप सभी को पता है कि अगर आप फिक्स और फ्लक्चुएशन में प्रेफर क्या करोगे फिक्स रेट को, तो आपको पता है बॉन्ड यील्ड से रेगुलर रिटर्न क्रिएट होते हैं, और ये वन पॉइंट एट के आसपास देखने को मिला है। कोविड के बाद ये सबसे बड़ा हाई है, कोविड के बाद अगर आप देखेंगे तो ये सबसे बड़ा हाई है वन पॉइंट एट का, और ये आगे रेट हाइक के अनाउंसमेंट के बाद और भी बढ़ सकता है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पे यूएस टेन ईयर बॉन्ड सस्टेन कर रहा है। जो वन पॉइंट फोर अभी आपको देखने को मिला था पंद्रह दस दिन पहले, वो वन पॉइंट एट पे सस्टेन कर रहा है, डाउन नहीं हो रहा है। तो ये मार्केट के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, ये कोई निगेटिव चीज़ नहीं है, रियलिटी है। अगर आप रियलिटी को फेस नहीं करना चाहते हैं तो मार्केट देखिएगा आपको अच्छे रिटर्न बना के नहीं देगा। रियलिटी ये है कि इंडिकेशन को, इवेंट को आपको ध्यान में रखना है। जो भी चीज़ है स्टॉक हम ही आपको प्रोवाइड करते हैं, लाइक कौन से स्टॉक में मोमेंटम देखने को मिलेगा, कितना momentum, short term momentum, long term momentum, सब कुछ गाइड किया जाता है।
लेकिन कब कहां पे कैसे आपको व्यू बनाना है ये गाइडेंस भी प्रोवाइड करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेकंड ये इंडिकेशन है, एक तो देखिएगा FII और DII देखिएगा सेलिंग कर रहे हैं। सेकंड आपका देखिएगा ये जो सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेशन है जिस पे आपको फोकस करना है। आगे अगर आप देखेंगे तो एस जी एक्स निफ्टी में आज अच्छी क्लोजिंग देखने को मिली है, अभी भी स्पेस बना हुआ है। अब जो सीधा सीधा रेजिस्टेंस बन रहा है वो भी हम बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको सुबह मॉर्निंग में देखिएगा इस चीज़ को चेक करना है, डॉलर इंडेक्स को। कल से टेलीग्राम पे डॉलर और US 10 year bond yield को भी पोस्ट किया जाएगा ताकि आपका व्यू और भी क्लियर हो जाए, क्योंकि वो व्यू क्लियर रहेगा तो आप थोड़ा सा अलर्ट रहोगे मार्केट में। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कल के लिए जो लेवल होंगे बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज अगर आप दो दिन से देखेंगे तो निफ्टी बैंक वीक हो रहा है। निफ्टी बैंक एक मेजर सपोर्टर है। आप देखिएगा अड़तीस सात सौ बनाने के बाद निफ्टी बैंक वीक हो रहा है, तो ये चीज़ अच्छी नहीं है। निफ्टी बैंक को सस्टेन करना पड़ेगा बजट तक, तो एटलीस्ट कम से कम चालीस हज़ार का मोमेंटम आना ही चाहिए अगर मार्केट को इन लेवल पे सस्टेन करना है। निफ्टी बैंक में अगर चालीस हज़ार तक का मूवमेंट आता, आता है बजट तक, तो आराम से अट्ठारह पाँच सौ आपको देखने को मिलेगा, अट्ठारह तीन सौ पाँच सौ लेवल देखने को मिलेगा। लेकिन अगर ये प्रॉफिट बुकिंग आती है तो नीचे थोड़ा सा आपको पेन क्रिएट हो सकता है और ये चीज़ बहुत ज़रूरी है क्योंकि H D F C bank के रिजल्ट अब आ चुके हैं। अब सीधा सीधा नेक्स्ट फोकस है दो तीन बैंकों पर जिनके रिजल्ट मैं आपको बताऊंगा भी, तो ये फोकस करिएगा। तो कल के लिए पहला जो लेवल रहेगा वो आपको याद रखना है, सीधा सीधा देखिएगा ये आपके क्या होंगे, रेजिस्टेंस होंगे। नीचे की तरफ अच्छे सपोर्ट लेके चलने हैं 240, बहुत ही क्लियर सपोर्ट है, चार्ट पे तो एकदम क्लियर लग रहे हैं। सपोर्ट पे बाय करो चुपचाप एक एक लॉट और आराम से देखिएगा पॉइंट्स मिले, थर्टी फिफ्टी पॉइंट मिले, आराम से सेल करो। सेकेंड चीज़ अगर आप देखेंगे निफ्टी बैंक में, तो निफ्टी बैंक में देखिएगा वोलेटिलिटी काफ़ी है, तो आपका देखिएगा रेजिस्टेंस यही दोनों रहेंगी जहां पे फेस कर रहा है निफ्टी बैंक। नीचे की तरफ ये बहुत अच्छा सपोर्ट है और यहाँ पे जाता है, इसके नीचे जाता है तो आपके सेंटिमेंट निगेटिव हो जाएंगे। तो I hope आपको लेवल अच्छे लगे होंगे, I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप हमें Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much.